वैसे रिपोर्ट तो आपने देखी, लेकिन ये हर साल की कहानी होती है कि गर्मियां शुरू हुई नहीं कि ऐसे हालात शुरू हो गए, और सिर्फ महाराष्ट्र नहीं बल्कि बाकी देश के कई ऐसे हिस्से हैं जहां पर बूंद बूंद पानी को तरसना पड़ सकता है। तो हम कैसे सीख सकते हैं, क्या तैयारी सरकार की तरफ से होनी चाहिए और क्या हम खुद भी तैयारी कर सकते हैं इसके लिए साथ मिलकर। इस पर हमारे साथ दो खास मेहमान जुड़ गए हैं। हमारे साथ देवी गोयनका, एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट, साथ ही Vandana Shiva, environment and water expert, और एहसान अब्बास हमारे सहयोगी, जिन्होंने ये खबर, एक्सक्लूसिव खबर हम तक पहुंचाई है। सबसे पहले एहसान, मैं आपके पास आऊंगी। हमने आपकी रिपोर्ट देखी, हालत बहुत ज्यादा मुश्किल हो गए हैं, बद से बदतर भी हो सकते हैं। अभी ताजा अपडेट क्या है? फिलहाल महाराष्ट्र की अगर बात की जाए तो जल संकट कितना गहरा है?
देखिए, महाराष्ट्र सरकार भी माने कि जल संकट बेहद गहरा है। ये लगातार चौथी साल जो है महाराष्ट्र सूखे की चपेट में है, खास करके मराठवाड़ा, पश्चिम महाराष्ट्र और विदर्भ के भी कुछ इलाके जुड़ गए हैं। सोलह हज़ार से ज़्यादा गांव जो है सूखा से बेहद सूखे से पीड़ित हैं। मुंबई के पास के कुछ इलाके जो वहाँ भी जल संकट धीरे धीरे जो बढ़ रहा है। मुंबई सटा कल्याण हो, उल्हासनगर, नवी मुंबई में भी जो पानी का संकट बढ़ रहा है। सरकार ने केंद्र से जो फंड की गुहार लगाई है, साथ ही साथ सरकार जो पूरे स्टेट में वाटर टैंकर सप्लाई कर रही है, लेकिन चूंकि जो बड़े डैम्स हैं वो भी उनमें जो पानी तलछट तक पहुंच चुका है, ऐसे में सरकार के पशोपेश में आखिर पानी सप्लाई कहां से करे। अब सरकार ने एक और पर्याय तलाश निकाला है, वो रेल के जरिए, ट्रेन के जरिए जो है खास करके मराठवाड़ा इलाके को पानी सप्लाई करने की जो है तरकीबें तलाश रही है।
जी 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 एहसान, आपने पूरी हमें अपडेट दिया कि आखिरकार फिलहाल वहां पर स्थिति क्या है, लेकिन स्थिति से कैसे निपटा जाए, क्या किया जा सकता है, इसके लिए सबसे पहले देवी गोयनका मैं आपके पास आऊंगी। हर साल यही होता है, सूखा पड़ता है और एक बहुत लंबी कहानी है सूखा पड़ने की, जिसकी वजह से किसानों को भी ज्यादा दिक्कत होती है, खुदकुशी सामने आई है। और अगर शहरों की बात की जाए, पानी के लिए मोहताज हो जाते हैं लोग। आखिरकार कमी कहां पर है, क्या किया जा सकता है, क्या पर्याप्त मात्रा में कोशिश की जा भी रही है कि नहीं?
ये पहली बात है कि ये प्रॉब्लम क्यों हो रहा है और हर साल हम देख रहे हैं कि जो पीरियड है जिसमें टैंकर से पानी दिया जा रहा है वो पीरियड बढ़ रहा है। और ये डैम्स की जो लेवल्स हैं हर साल हम देखेंगे तो पहले बीस प्रतिशत था, अभी दस प्रतिशत था और अभी दो प्रतिशत पानी बचा हुआ है। तो मुझे ये दो चीज़ कहनी है कि जो डिसीजन मेकर्स हैं हमारे सरकार के, उनको दो चीज़ समझनी चाहिए कि ये सिविल इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर बनाने से देश को पानी मिलने वाला नहीं है। और दूसरी बात है कि जो भी आप जंगल की कटाई कर रहे हो, जो भी आप प्रोजेक्ट्स सोच रहे हो कि प्रोजेक्ट से देश की उन्नति होगी, ये भी मुझे लगता है बहुत ही गलत बात है, क्योंकि जितने जंगल कट रहे हैं, जितने फॉरेस्ट की बर्बादी हो रही है, उतना उतना कम पानी देश को मिलने वाला है। ये दो चीज़ें मुझे लगता है डिसीजन मेकर्स को समझनी चाहिए।
जी, यहाँ पर वंदना शिवा मैं आपको यहाँ पर लाऊंगी, इस पर एक इनिशियल कमेंट्स आपसे लेना चाहूंगी। देवी गोयनका भी कह रहे हैं कि पर्याप्त मात्रा में कोशिश नहीं हो रही है, लेकिन इतना ज्यादा प्रकृति के साथ खिलवाड़ हो रहा है प्रगति के नाम पर, ये कितना सही है? क्योंकि आखिरकार आने वाले समय में अगर पानी नहीं होगा तो प्रगति भी किस बात की होगी?
पचास साल होने वाले हैं कि हमारी बहनों ने उत्तराखंड में समझाया था कि जंगल पानी के स्रोत हैं, कि ये पेड़ टिम्बर नहीं हैं, ये जल देते हैं। उनके चिपको आंदोलन की वजह से आज हमारे उत्तराखंड के जंगलों का संरक्षण हुआ है, पर सब जगह जंगल कट रहे हैं और जंगल के कानून बदले जा रहे हैं कि नेचुरल फॉरेस्ट को खत्म होने दो, आर्टिफिशियल प्लांटेशंस को लगाओ।
जी
मैंने यूकलिप्टस पे स्टडी की है, यूकलिप्टस हमें डिजर्टिफाई करता है।
जी
और मैं देवी गोयनका के साथ अग्री करती हूं कि ये आर्टिफिशियल वाटर रिजर्वॉयर्स पानी के सोर्स नहीं है, पानी के स्टोरेज सिस्टम है। आप सोर्सेस को मार रहे हो। एक सोर्स है जंगल और पेड़ों की जड़ें, दूसरा सोर्स है मिट्टी, जब उसमें उर्वरकता हो, जैविक ऑर्गेनिक मैटर हो, पांच प्रतिशत ऑर्गेनिक मैटर आठ अस्सी हजार लीटर पानी स्टोर करता है। सब में बड़ा स्टोरेज हमारा मिट्टी है, अगर मिट्टी को हम बचा के रखें। अब हमारा जो कृषि नीति है वो कहता है पानी को शोषण करो और डेजर्ट और सेमी एरिड एरियाज में शुगर केन लगाओ। चौरासी में मेरे को प्लानिंग कमीशन ने महाराष्ट्र भेजा था, जिन हाहाकार हो रही है, हाहाकार चौरासी में भी हो रही थी। शुगर केन कल्टीवेशन से शुरू हुआ है ये, एक हजार दो सौ मिलीमीटर पानी मांगता है।
तो क्या आप इसे इग्नोरेंस कहेंगी या फिर नॉलेज में कमी कहेंगी? जैसे आप मिट्टी की बात कर रही हैं वंदना शिवा, आखिरकार कमी कहां पर है?
हमारे ज्वार बाजरा पानी बढ़ाते हैं, तो चाहे वो जंगल नीति हो, कमी सोच की है, ज्ञान की है, दर्शन की है कि हम पानी कहां से आता है वो भूल गए, ठेकेदार को पैसा कहां मिलता है वो ही सोच रहे हैं। ये जो ठेकेदारी प्रथा के खिलाफ हमने चिपको में लड़े थे, वो ठेकेदारी प्रथा सिविल इंजीनियरिंग वर्क्स कर रही है। और इस जो भाई हमारी फसलें मौसम और पानी के मुताबिक होती थी, कम पानी वाली जगह में हम ज्वार बाजरा और रागी मंडुआ उगाते थे।
जी
आज कम पानी वगैरह इलाके में हम irrigated rice, hybrid cotton, G M O B T cotton और शुगर केन उगा रहे हैं। तो एक तरफ तो किसान को पड़ रही है कि पानी खत्म हो रहा है, दूसरी तरफ कर्ज में डूब रहा है, इसलिए एपिडेमिक है सुसाइड्स का।
वाकई मुश्किलें चारों तरफ की है, क्योंकि जो काम रूट लेवल से होना चाहिए, रूट cause ढूंढ के होना चाहिए, वो काम नहीं हो पा रहा है।
इस साल मराठवाड़ा has beaten Vidarbha in suicide.
वंदना जी, आप आ, आपका पॉइंट हमने समझ लिया, क्योंकि देवी जी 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 दे, देवी गोयनका के पास भी मैं यहाँ पर जाऊंगी।
नहीं, क्योंकि सोच गलत है, सोच बदलनी पड़ेगी कि पानी कहां से आता है, मिट्टी से आता है, मौसम से आता है।
देवी गोयनका, आखिरकार आज क्या किया जाए, क्योंकि काफी सालों की ये परेशानी है।
मौसम बदलाव को भी जोड़ना पड़ेगा इस इशू से।
जी वंदना जी, देवी गोयनका के से भी मैं जानना चाहूंगी यहाँ पर आज की परेशानी है, क्या किया जाए, बहुत संक्षिप्त में जानना चाहूंगी आपसे।
हाँ, इसमें बिल्कुल दो चीजें हैं कि
के समय के बाद भी है।
नहीं, इसमें दो चीज़ें हैं। एक तो जो क्लाइमेट चेंज के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो क्लाइमेट चेंज की वजह से ये जो अनसर्टेनिटी है मानसून की और बारिश की, वो तो प्रॉब्लम बढ़ने ही वाला है। और दूसरी बात है कि हम देख रहे हैं कि महाराष्ट्र स्टेट में इरिगेशन को एक्चुअली बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण दिया गया था और काफ़ी कुछ, अगर आप डैम्स की संख्या देखेंगे तो महाराष्ट्र स्टेट में India में सबसे ज़्यादा डैम बन चुके हैं।
जी जी
हम इरिगेशन स्कैम के बारे में भी बात कर रहे हैं जहाँ पे लाखों करोड़ रुपए का कुछ वो घोटाला हो रहा है।
जी।
और मुझे लगता है कि ये सब वजह से और शुगर केन लॉबी की वजह से महाराष्ट्र में ये सब संकट जो हम देख रहे हैं, मेरे हिसाब से ये बढ़ते रहेंगे।
जी
अभी बिल्कुल सोच नहीं है कि हमारे।
संकट बढ़ता जा रहा है। और जी जी देवी गोयनका, संकट बढ़ता जा रहा है, हम देख भी रहे हैं मराठवाड़ा, बुंदेलखंड तो कुछ ऐसी जगह है जहां पर पानी की किल्लत हो रही है, लेकिन ये सिर्फ दो ऐसे ही इलाके नहीं, और भी कई ऐसे इलाके हैं। लेकिन आखिरकार परेशानी है तो उसे सॉल्व कैसे किया जाए जिससे आगे इस तरीके की परेशानी दोबारा ना आए, जिम्मेदारी हमारी भी है।